चैनल Edu Sankalp पे। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो जैसे कि हमारी वीडियो लेक्चर सीरीज चल रही है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के लिए, तो आज हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस होने वाला है that is United Nations Organization. UNO का नाम तो सभी ने सुना होगा, ठीक है जी, सभी Aspirants उसके बारे में जानते हैं। तो आज हम देखते हैं कि united Nations Organization कब बना, क्या स्ट्रक्चर है, क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं या बनते रहे हैं हमारे एग्जाम में UNO से। So let's start with the United Nations Organization. सबसे पहले क्या बना जी, लीग ऑफ नेशंस। UNO से पहले क्या बना, League of Nations, an organization which was conceived during First World War. ठीक है, एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो फर्स्ट World War से के, फर्स्ट World War के बाद इसको बनाया गया ताकि दोबारा कभी World War ना हो, सेकंड World War ना हो। ठीक है, ये 1920 में बना जी League of Nation under the Treaty of Versailles. Treaty of Versailles जो 1919 में जर्मनी और अलाइड पावर्स में जो ये ट्रीटी ऑफ वर्सलीज साइन हुई, उसके बाद क्या बना जी, लीग ऑफ नेशन, इसी के अंडर बना लीग ऑफ नेशन। ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि सेकंड World War ना हो या फ्यूचर में दोबारा कभी World War ना हो, लेकिन ये अपने ऑब्जेक्टिव फुलफिल नहीं कर पाया। जिस चीज़ के लिए लीग ऑफ नेशंस बना था वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ये नहीं निभा पाया। तो it was ceased its activities after falling to failing to prevent the second World War. तो सेकंड World War जब स्टार्ट हो गई है, World War नहीं रोक पाया, तो इसने अपनी एक्टिविटीज़ बंद कर दी। एक हिसाब से आप कह सकते हो कि लीग ऑफ नेशंस बंद हो गया। ठीक है, तो फिर सेकंड World War के बाद क्या हुआ जी, United Nations Organization फॉर्म हुआ। सिक्स अगस्त 1945 को यूएस ने जापान की एक सिटी हिरोशिमा के ऊपर न्यूक्लियर बम ड्रॉप कर दी, ठीक है, जिसका नाम था लिटिल बॉय। एंड नाइन्थ अगस्त 1945 को जापान की दूसरी सिटी नागासाकी, उसके ऊपर एक एटम बॉम्ब ड्रॉप कर दिया जिसका नाम था फैटमैन। ठीक है जी, दो एटम बॉम्ब गिराए, little boy and fat man. ठीक है जी, little boy six August 1945 and fat man ninth August 1945 को गिराए गए। ठीक है, हजारों लोगों की ऑन द स्पॉट डेथ हो गई। ठीक है जी, बहुत बड़े एरियाज मिट्टी में मिल गए। ठीक है जी, तो इकॉनमी तबाह हो चुकी थी और इसके रेडिएशंस फैल गई, जिससे जिसने जिसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स बहुत सालों तक देखने को मिले, इवन अभी भी देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो अभी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत थी जो फ्यूचर में वॉर ना होने, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी दुनिया दो World War देख चुकी थी और World War सेकंड में तो न्यूक्लियर अटैक भी देख चुकी थी। तो फ्यूचर में कभी भी World War ना हो तो एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई जिसे हम आज के डेट में United Nations Organization के नाम से जानते हैं। आज भी अपना इफेक्टिवली काम नहीं कर पा रही है, जैसे UNO बनने के बाद भी बहुत सारी वॉर्स हो चुकी हैं, जैसे अभी प्रेजेंट में रशिया यूक्रेन वॉर चल रही है, उससे पहले तीन बार India Pakistan war, India China war, Azerbaijan और आर्मेनिया की वॉर हो चुकी है, इसराइल और पैलेस्टीन की वॉर चलती रहती है, यूएस इराक वॉर हो चुकी है, बहुत सारी वॉर्स ऑलरेडी हो चुकी हैं, ठीक है। लेकिन स्टिल हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, इससे बार बार क्वेश्चंस रिपीट होते हैं एग्जाम में, तो देखते हैं क्या क्या क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है जी। First secretary general, United Nation के पहले सेक्रेटरी जनरल कौन बने जी? ट्रिगवी ली, नॉर्वे से थे Trygve Lie, he was the first secretary general, ठीक है जी। जो हाईएस्ट रैंक है, जो आप बोल सकते हो जो प्रेसिडेंट है यूनाइटेड नेशन के, उसको बोलते हैं सेक्रेटरी जनरल, ठीक है, जिनका टेन्योर होता है फाइव ईयर्स, टेन्योर है फाइव ईयर्स, ठीक है जी। पहले सेक्रेटरी जनरल थे ट्रिगवी ली और प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटरेस, पोर्चुगल से हैं, ठीक है। पहले थे नॉर्वे से, अभी प्रेजेंट है एंटोनियो गुटरेस, इनकी सेकंड टर्म चल रही है जी, ठीक है। और ये कहाँ से हैं? पोर्चुगल से। कब हुआ जी फॉर्मेशन, कब हुई यूनाइटेड नेशंस की? फॉर्म्ड ऑन ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, एग्जाम में बहुत बार आती है जी। ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 को बना यूनाइटेड नेशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है जी? न्यूयॉर्क में। हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। ये जो नाम है United Nation, term United Nation was given by F D Roosevelt. जो ये नाम है यूनाइटेड नेशन, ये उस समय के जो यूनाइटेड स्टेट्स के प्रधानमंत्री, सॉरी प्रेसिडेंट थे एफ डी रूजवेल्ट, उन्होंने दी, ठीक है। The then president of USA F D Roosevelt gave the term United Nations. The Charter of the UN was signed by representatives of 50 nations on 26 June 1945. ठीक है जी। वैसे हम आ, सारे ये जानते हैं कि 51 कंट्रीज़ ने मिलके यूएनओ बनाया, आएंगे उस पर भी आपका डाउट दूर किया जाएगा। तो जो इसका चार्टर था वो इनिशियली 50 नेशंस ने साइन किया 26 जून 1945 को, ठीक है जी। पोलैंड ने साइन नहीं किया था उस टाइम, उसकी कुछ पॉलिटिकल मजबूरियां थी उस टाइम में, ठीक है। तो जिस टाइम बाकी कंट्रीज ने साइन किया उस टाइम पोलैंड ने ये चार्टर साइन नहीं किया। So it was signed by representatives of 50 nations on 26 June 1945। Charter sign हुआ 26 जून 1945 को, लेकिन जो इसकी फाइनल फॉर्मेशन हुई वो हुई 24 अक्टूबर 1945 को, क्योंकि यूनाइटेड नेशन बनाने की जो डिमांड है या मांग है वो पहले ही 1942 में ही स्टार्ट हो चुकी थी। जो ये टर्म यूनाइटेड नेशन है ये एफ डी रूजवेल्ट ने 1942 में ही दे दी थी, ठीक है। तो Poland was the fifty first nation to join the charter and attended meeting at San Francisco. Fifty first country, ठीक है। तो पोलैंड ने साथ के साथ ज्वाइन कर लिया था, फिफ्टी फर्स्ट कंट्री बनी पोलैंड ने, जिसे चार्टर साइन किया और सैन फ्रांसिस्को में मीटिंग अटेंड की, ठीक है। So overall there were 51 nations.
ठीक है, हु वर या हु फॉर्म्ड या who initially signed the charter of United Nations. ठीक है जी, नेक्स्ट देखते हैं। प्रेजेंट मेंबर, एट प्रेजेंट कितने मेंबर यूनाइटेड नेशन में? 193। ठीक है, प्रेजेंट मेंबर है यूनाइटेड नेशन में 193, और जो सबसे बाद में इसका मेंबर बना है वो बना साउथ सूडान, जो लेटेस्ट मेंबर है। ठीक है जी, प्रेजेंट कंट्रीज है 193। It's preamble was prepared by, जिसकी प्रस्तावना है प्रियम्बल वो किसने प्रिपेयर किया? फील्ड मार्शल स्मट ने। फील्ड मार्शल स्मट्स ने इसका प्रियम्बल या प्रस्तावना प्रिपेयर की। ठीक है जी, अभी जो हमारा यूनाइटेड नेशंस है ये फर्दर 6 पार्ट्स में डिवाइडेड है, जिसे हम 6 ऑर्गन्स के नाम से जानते हैं। There are 6 organs of United Nation Organization. So देखते हैं जी कौन से 6 ऑर्गन्स हैं। First is General Assembly, second is Security Council, third is Economic and Social Council, fourth is Trusteeship Council, fifth is International Court of Justice and sixth is Secretariat. ठीक है जी, जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है इसका काम तो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है जी, ये तो बंद जैसी है, एक, या आप यही कह सकते हो बंद ही है। सबसे इंपॉर्टेंट जो बॉडी है जनरल असेंबली, जो हर साल सितंबर में मिलती है। ठीक है, हर साल मीटिंग होती है जनरल असेंबली की सितंबर में। सबसे ज़्यादा जो हमारे ऊपर 193 मेंबर्स दिए गए हैं ये जनरल असेंबली में ही है। ठीक है, बाकी जो ऑर्गन्स हैं उसमें कि उसमें सभी में अलग-अलग मेंबर्स हैं, कम मेंबर्स हैं, किसी में 15 है, किसी में 50 है। ठीक है, अलग-अलग मेंबर्स हैं। जो सिक्योरिटी काउंसिल है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है। ठीक है, जो 193 मेंबर्स हैं ये किसमें? जनरल असेंबली में, है ना। ठीक है, और जो, अ, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये पूरी दुनिया की कॉमन कोर्ट है जहाँ पे इंटरनेशनल डिस्प्यूट सॉल्व किए जाते हैं। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को छोड़ के बाकी जितने भी ऑर्गन हैं यूनाइटेड नेशन के, सभी का हेड ऑफिस कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। ठीक है जी, सभी का हेड ऑफिस कहाँ पे है? न्यूयॉर्क। सेक्रेटरीट का भी। ठीक है, और जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इकलौता, इकलौता ऑर्गन है जिसका हेडक्वार्टर द हेग नीदरलैंड्स में, द हेग नीदरलैंड। ठीक है जी, Official languages of UNO, United Nation में कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं? तो there are 6 official languages in UN. कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस है? 6। कौन कौन सी जी देखते हैं। There are 6 official languages. कौन कौन सी है जी? English, French, Spanish, Arabian, Russian and Mandarin. ठीक है, ये 6 ऑफिशियल लैंग्वेजेस है। मैंड्रिन कहाँ की है? चाइनीज। चाइनीज लैंग्वेज को मैंड्रिन लैंग्वेज बोला जाता है। ठीक है, लेकिन जो वर्किंग लैंग्वेज है यूनाइटेड नेशन में वो सिर्फ 2 हैं जी, इंग्लिश एंड फ्रेंच। ठीक है, ऑफिशियल लैंग्वेज 6 हैं, लेकिन वर्किंग एट प्रेजेंट कौन सी है? 2, इंग्लिश एंड फ्रेंच, ये 2 वर्किंग लैंग्वेज।
यूनाइटेड नेशन का फ्लैग ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्लैग से भी बहुत बार क्वेश्चन बनता है कि यूएन का फ्लैग कैसा है। लाइट ब्लू बैकग्राउंड आपको इमेज में दिख रहा है जी, लाइट ब्लू कलर का बैकग्राउंड है। On which two bent olive branches, जिसके ऊपर दो ऑलिव की ब्रांचेस मुड़ी हुई हैं, ठीक है जी, जो ऑलिव की टहनियाँ मुड़ी हुई हैं इन बिटवीन वर्ल्ड मैप, और इन ब्रांचेस के बिल्कुल मिडल में क्या, सेंटर में क्या दिया गया है, वर्ल्ड मैप। हमें इमेजेस में बहुत क्लियरली दिख रहा है जी, ये रही ब्रांचेस और इसके सेंटर में क्या है हमारा world map. Light blue colour का बैकग्राउंड है यूनाइटेड नेशंस के फ्लैग का, ठीक है जी। वीटो पावर अभी बहुत इंपॉर्टेंट है जी, वीटो पावर यूनाइटेड नेशन में एक चीज़ है वीटो पावर, ठीक है। इंडिया बहुत सालों से कोशिश कर रहा है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो पावर हासिल करने की, लेकिन हम वीटो पावर हासिल नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? पहले देखते हैं जी वीटो पावर कौन कौन सी कंट्रीज़ के पास है। There are five permanent countries in United Nation Security Council having veto power, ठीक है। पांच परमानेंट कंट्रीज हैं सिक्योरिटी काउंसिल में जिनके पास क्या है, वीटो पावर है। ये कौन कौन सी पांच कंट्री हैं? USA, UK, France, Russia and China, ठीक है जी। अब सिक्योरिटी काउंसिल में क्या होता है जी, सिक्योरिटी काउंसिल में यूनैनिमस डिसीजन चलता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पांच में से तीन जने अग्री हैं और दो जने डिसएग्री हैं तो डिसीजन हो जाएगा, मेजॉरिटी वाला डिसीजन नहीं चलता, यहाँ पे यूनैनिमस डिसीजन चलता है। किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है, पांच की पांच कंट्रीज़ का एग्री होना ज़रूरी है। तो इंडिया बहुत टाइम से कोशिश कर रहा है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर बनने के लिए, लेकिन चार कंट्रीज़ हमारे साथ हैं, लेकिन चाइना हमारे अगेंस्ट वीटो कर देता है। तो जब तक चाइना भी राज़ी नहीं होगा, अभी के लिए जो सिस्टम चल रहा है प्रेजेंट सिस्टम में, तब तक इंडिया को वीटो पावर नहीं मिल सकती, परमानेंट मेंबर नहीं मिल सकती, ठीक है जी। तो ये पांच क्या हैं, permanent country. And there are ten non permanent countries, इसमें से दस नॉन परमानेंट कंट्रीज हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो दो साल के लिए चुनी जाती हैं, हर दो साल बाद चुनी जाती हैं जी, ठीक है, जिनका टेन्योर टू इयर्स का होता है। दस नॉन परमानेंट कंट्रीज हैं, पांच परमानेंट कंट्रीज हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। हाँ जी। एक प्रोवर्ब, एक प्रोवर्ब यूज़ की जाती है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के लिए, that is policeman of the world. United Nation Security Council को बोला जाता है पुलिस मैन ऑफ द वर्ल्ड, पूरी दुनिया का वॉच डॉग या पुलिस मैन कहा जाता है यूनाइटेड नेशन को, ठीक है जी। जो भी इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं वर्ल्ड लेवल के, जो भी इंपॉर्टेंट मैटर है, मैटर ऑफ कंसर्न है, वो यूनाइटेड नेशन में डिस्कस किए जाते हैं, यूनाइटेड नेशन में रेज किए जाते हैं, चाहे वो एनवायरनमेंट के रिलेटेड है, चाहे वो हेल्थ के रिलेटेड है, चाहे वो सैनिटेशन के रिलेटेड है, चाहे वो एनवायरनमेंट के रिलेटेड है, ठीक है। जैसे रिसेंटली आपने एक स्टेटमेंट देखी होगी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, उन्होंने बोला this is not global warming, this is global boiling. जैसे कि प्रेजेंट आप जुलाई मंथ की अगर पढ़ो तो दो हज़ार तेईस का जो जुलाई मंथ था वो वर्ल्ड का hottest till date hottest July month था, ठीक है जी। तो environment related, economics related, financial related, health related, public health related, ठीक है, जो सारी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस हैं, मैटर रेज किए जाते हैं, वॉइस रेज की जाती है, UNITED NATIONS में की जाती हैं, ठीक है जी। तो this is United Nations organization, एक बेसिक स्ट्रक्चर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, कब फॉर्म हुआ, कितनी कंट्रीज ने मिलकर साइन किए, प्रेजेंट मेंबर कंट्रीज कितनी है, लेटेस्ट कौन सी कंट्री ऐड हुई, प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल कौन है, ठीक है जी, सिक्स ऑर्गन कौन कौन से हैं, ऑफिशियल लैंग्वेजेस कितनी है, वर्किंग लैंग्वेजेस कितनी है, ठीक है, ये सारे बनते हैं। और जो जनरल असेंबली का है, हर साल में एक बार इसका एक प्रेसिडेंट बनता है, जनरल असेंबली का एवरी ईयर एक प्रेसिडेंट बनता है और वन ईयर, ठीक है जी, हर साल एक प्रेसिडेंट बनता है जनरल असेंबली का, जो जनरल असेंबली को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और जनरल असेंबली में जो सिटिंग अरेंजमेंट है वो भी हर साल चेंज किया जाता है। जैसे हम हमारे यहाँ पार्लियामेंट में देखते हो एक सिटिंग अरेंजमेंट होता है ना, जैसे मिनिस्टर्स, फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट, फिर डेप्यूटी मिनिस्टर्स या बाकी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स बैठे होते हैं, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे भी एक सिटिंग अरेंजमेंट है, लेकिन वो हर साल चेंज होता है जनरल असेंबली। तो this is all about United Nations organization. Hopefully आप लोगों को बहुत अच्छे से ये समझ आया होगा, छोटी सी वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हों, हो गए होंगे। सो मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट न्यू वीडियो के साथ, और ऐसी ही इम्पोर्टेंट जो भी जनरल नॉलेज की इंफॉर्मेशन होंगी वो आपके साथ शेयर करते रहेंगे। So keep watching the video, subscribe our YouTube channel, share our videos with all your friends, like the video. बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।